किसी ने बड़ा कमाल लिखा है कि बनते बिगड़ते हालातों का हिसाब है ज़िंदगी, हर रोज़ एक नया पन्ना जुड़ता है जिसमें वो ही एक किताब है ज़िंदगी। नमस्कार, जय हिंद साथियों। रीट एग्ज़ाम 2021 हेतु सामाजिक अध्ययन की टॉपिक वाइज जो हमने टेस्ट सीरीज चला रखी है, सरकार गठन कार्य, ये यूनिट चल रही है। इसमें उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री, यहाँ से प्रश्नों का संकलन चल रहा है। वीडियो को लाइक कर दें आप, शेयर कर दें, पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। कई बार नोटिफिकेशन नहीं जाता आपके पास तो मैं अपने इस वीडियो का जो लिंक है अपने टेलीग्राम चैनल Kavi Aadi Ganesh हिंदी इस पर शेयर कर देता हूं, तो आप टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं और नए टॉपिक्स की पीडीएफ डालता रहता हूं जैसे जैसे समय मिल रहा है। मेरा दूसरा चैनल है आदि की आवाज़, जिस पर मैं कविताएं वगैरह डालता हूं। आज ही एक कविता डाली है, आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्रारंभ करते हैं पहला सवाल आज की सीरीज में। त्यागपत्र द्वारा पद छोड़ने वाले पहले प्रधानमंत्री थे एच पी देवगौड़ा, अटल बिहारी साहब, चरण सिंह, मोरारजी देसाई। क्या उत्तर हो जाएगा? द मोरारजी देसाई। त्यागपत्र द्वारा पद छोड़ने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। अगला सवाल है, अविश्वास प्रस्ताव से हटने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे। अविश्वास प्रस्ताव से चरण सिंह, वीपी सिंह साहब, देवगौड़ा साहब, अटल बिहारी साहब। उत्तर हो जाएगा ब वीपी सिंह। अगला सवाल है, ऐसे व्यक्ति जो राज्यसभा के सदस्य रहते हुए भी प्रधानमंत्री बने, इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, इंद्र कुमार गुजराल या फिर ये सभी लोग। उत्तर हो जाएगा द ये सभी जो लोग हैं ये राज्यसभा के सदस्य रहते हुए भी प्रधानमंत्री बने थे। अगला है, भारतीय संविधान में उप प्रधानमंत्री का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? 76, 78, 85 उल्लेख है ही नहीं। तो उत्तर हो जाएगा भारतीय संविधान के अंदर उप प्रधानमंत्री का जो उल्लेख है वो किसी अनुच्छेद के अंदर नहीं है, यानी कि द उल्लेख नहीं है। और उप प्रधानमंत्री को कैबिनेट मंत्री के समकक्ष दर्जा प्राप्त होता है। अगला सवाल है, अब तक कुल कितने व्यक्ति उप प्रधानमंत्री बने हैं? 6, 7, 8, 9।
तो कितने लोग हैं जो अब तक उप प्रधानमंत्री बने हैं? उत्तर हो जाएगा ब, अब तक सात व्यक्ति है जो उप प्रधानमंत्री बने हैं। इनमें से सर्वाधिक है जो गुजरात के हैं। चौधरी देवीलाल ऐसे उप प्रधानमंत्री थे जिन्होंने दो प्रधानमंत्रियों कौन कौन, विश्वनाथ प्रताप व चंद्रशेखर के साथ जो काम किया था। ये सीरीज आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगी अगर ईमानदारी से आप देखते हैं। सारे टॉपिक अच्छे से व्याख्या के साथ में कवर हो जाएंगे आपके। तो वीडियो को लाइक किया करें आप, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। अगला सवाल है, राष्ट्रपति की राष्ट्रपति की सलाह के लिए मंत्रिपरिषद होती है। तो आप ये बताइए कि मंत्रिपरिषद से ली गई सलाह की जो न्यायिक समीक्षा है वो की जा सकती है या नहीं? हाँ की जा सकती है, नहीं नहीं की जा सकती, ज़रूरत पड़ने पर की जा सकती है, सभी कथन गलत है। उत्तर हो जाएगा ब, नहीं नहीं की जा सकती है। ठीक है, हमारा प्रयास है आपको श्रेष्ठ स्तर के प्रश्नों का संकलन करके उपलब्ध करवाएं। तो आप भी प्रयास करें अपने इस चैनल को और बड़ा, इस परिवार को और बड़ा बनाने का। किस संविधान संशोधन के अनुसार मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या लोकसभा के सदस्यों की संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती? इसमें प्रधानमंत्री भी सम्मिलित है। कौन सा संविधान संशोधन है वो? इकतालीसवां, इकसठवां, इक्यानवां या फिर नाइन्टी टू? तो उत्तर हो जाएगा स, इक्यानवां संशोधन। इसमें क्या कहा गया है कि मंत्रिपरिषद में जो मंत्रियों की संख्या है वो लोकसभा के सदस्यों की संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक है जो नहीं हो सकती, और इसमें प्रधानमंत्री शामिल है पंद्रह के अंदर। देखिए, वहीं हम बात करें राज्य विधानसभाओं में यह व्यवस्था पंद्रह प्रतिशत मुख्यमंत्री शामिल है होती है। राजस्थान में अधिकतम तीस सदस्य राज्य मंत्रिपरिषद से शामिल हो सकते हैं और मंत्रिपरिषद के सदस्य दोहरी शपथ ग्रहण करते हैं। अगला सवाल है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है तो किसके प्रति? ये सवाल एक दूसरी पहले भी पूछा था। तो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति और व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति। अगला सवाल देखिए, मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की श्रेणियां होती है, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री या फिर तीनों ही श्रेणियां।
क्या उत्तर होगा? उत्तर हो जाएगा द, तीनों ही श्रेणियां होती है, कैबिनेट मंत्री भी होते हैं, राज्य मंत्री भी और उप मंत्री भी। डिस्क्रिप्शन में, व्याख्या में देख लीजिए आप। किचन कैबिनेट नाम आता है एक, तो यह लघु निकाय है जो महत्वपूर्ण कैबिनेट मंत्रियों से मिलकर बनती है यह किचन कैबिनेट। इसे प्रधानमंत्री की आंतरिक कैबिनेट भी कहा जाता है और वर्तमान में केंद्र में तिरसठ मंत्रालय, सिक्सटी थ्री मंत्रालय हैं। अगला सवाल, मंत्रिपरिषद की अंतिम श्रेणी मानी जाती है तथा जिसके पास कोई विभाग है जो नहीं होता, कौन सी है? किचन कैबिनेट, संसदीय सचिव, प्रधानमंत्री, मनोनीत सदस्य। उत्तर हो जाएगा ब, संसदीय सचिव। अगला सवाल, चक्रों के भीतर चक्र किसे कहते हैं? संसद को, राज्यसभा को, मंत्रिपरिषद को या फिर मुख्य सचिव को? बताइए। तो उत्तर हो जाएगा स, चक्रों के भीतर चक्र मंत्रिपरिषद को कहा जाता है। अगला सवाल है, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग कितनी बार हुआ है? एक, दो, तीन, चार। तो बताइए साहब उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा ए, एक बार हुआ है। व्याख्या देखिए, इसका प्रयोग चौवालीसवें संविधान संशोधन में अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति आपातकाल लगा सकता है, लेकिन प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद की सलाह पर, प्रधानमंत्री व मंत्रिमंडल की सलाह पर यहाँ पर प्रयोग हुआ इसका। अगला है, प्रधानमंत्री द्वारा बुलाई गई बैठक में मंत्रिमंडल के सदस्य आमंत्रित किए जाते हैं, आमंत्रित नहीं किए जाते हैं, बिना आमंत्रण आमंत्रण के उपस्थित होते हैं, इनमें से कोई कथन सत्य नहीं है। उत्तर हो जाएगा स, बिना आमंत्रण के ही उपस्थित है जो होते हैं ये। अगला सवाल है अपना, निम्न में से निम्न में से कौन सी संस्था अभी समय की उत्पत्ति मानी जाती है? मंत्रिपरिषद, मंत्रिमंडल, संसद, लोकसभा।
तो बताइए साहब, उत्तर हो जाएगा ब, मंत्रिमंडल। और मंत्रिपरिषद एक संवैधानिक संस्था है। अगला सवाल, महान्यायवादी का वर्णन किस अनुच्छेद में मिलता है? 76, 88, 105, 105 के भाग 4 और 79। बताइए कहाँ मिलता है? उत्तर हो जाएगा ए, 76 के अंदर महान्यायवादी का वर्णन मिलता है। यह देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। कौन? महान्यायवादी। वर्तमान में अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल है। अटॉर्नी जनरल कौन है? यानी महान्यायवादी के के वेणुगोपाल। अगला सवाल है, महान्यायवादी भारतीय राज्य क्षेत्र के किसी भी न्यायालय में सुनवाई कर सकता है तथा किसी सदन की बैठक में भाग ले सकता है। किस अनुच्छेद में यह बात वर्णित है? 88 में, 105 के 4, 79 में या इनमें से कोई नहीं? तो उत्तर क्या हो जाएगा? किसमें लिखा हुआ है? ए, अट्ठासीवें आर्टिकल के अंदर, अनुच्छेद में। व्याख्या देख लीजिए। 105(4 के अंदर कहा गया है, आर्टिकल 105(4 में, कि महान्यायवादी को संसद में एक सदस्य के समस्त विशेषाधिकार मिलते हैं, केवल मतदान को छोड़कर। 79 में क्या लिखा है? संसद के गठन का उल्लेख है इसमें, ठीक है। और महान्यायवादी राज्य विधानमंडलों में भी भाग ले सकता है तथा सेवानिवृत्त होने के बाद निजी प्रैक्टिस तो कर सकता है, परंतु भारत सरकार के विरुद्ध जो कोई भी सलाह नहीं कर सकता, सलाह नहीं दे सकता। अगला सवाल देखते हैं। लाइक नहीं किया अभी तक भी वीडियो को तो ज़रूर लाइक करें आप, और सभी ग्रुप में व्हाट्सएप पे स्टेटस वगैरह लगाया करें ताकि ये फैमिली अपनी और आगे बढ़ सके। इतना श्रेष्ठ मैटर आपको इतनी मेहनत के साथ स्वयं द्वारा संकलित किया हुआ कहीं नहीं मिलेगा, जहाँ तक मुझे उम्मीद है। संघीय व्यवस्थापिका का वर्णन है अनुच्छेद 78 से 121 तक, अनुच्छेद 79 से 123 तक, अनुच्छेद 80 से 120 तक, अनुच्छेद 76 से 115 तक। तो बताइए संघीय व्यवस्थापिका का वर्णन है। उत्तर हो जाएगा ब, आर्टिकल 79 से लेकर 123, 123 तक। अगला सवाल, भारत की द्विसदनात्मक व्यवस्था किस अधिनियम से ली गई है? 1919 से, 1935, 1881 या फिर 1905।
उत्तर हो जाएगा ए। द्विसदनात्मक व्यवस्था किस अधिनियम से ली गई है? 1919 से। और विश्व में संसद की जननी कौन? इंग्लैंड। इंग्लैंड। अगला सवाल, राष्ट्रपति को संसद का अंग किसकी सिफारिश पर जोड़ा गया था? Rajagopalachari, doctor Radhakrishnan, C R Das, N Gopal Swami. जो राष्ट्रपति वो भी संसद का अंग होगा, किसकी वजह से, किसकी सिफारिश पर? उत्तर हो जाएगा द एन गोपाल स्वामी की सिफारिश पर। राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति में से एक भी अनुपस्थित रहने पर संसद है जो नहीं कहलाती, वो संसद नहीं कहलाएगी। फिर अगला सवाल देखिए, संसद का अपना सचिवालय होता है जिसका पदेन अध्यक्ष होता है। कैबिनेट सचिव, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए, संसद का जो अपना सचिवालय होता है उसका पदेन अध्यक्ष कौन होता है? उत्तर हो जाएगा स, लोकसभा अध्यक्ष। परंतु इसका मुखिया कैबिनेट सचिव होता है। मुखिया की बात आए तो कैबिनेट सचिव और अध्यक्ष की बात आए तो लोकसभा पदेन अध्यक्ष की लोकसभा अध्यक्ष। अगला सवाल है, संसद भवन की परिकल्पना करने वाले थे सर लुडविन, हर्बर्ट बेकर, दोनों, दोनों ही नहीं। संसद भवन की परिकल्पना किसने की थी? उत्तर हो जाएगा क्या? स, इन दोनों ने। कौन कौन? सर लुडविन और हर्बर्ट बेकर ने। आगे देखिए, भारतीय संसद का शिलान्यास 12 फरवरी 1921 को किया था sir Edward Ludwin, Herbert Baker, Duke of Connaught, Spencer ने। उत्तर हो जाएगा स। वहीं इसकी लागत चौरासी लाख आई थी, 84 लाख, तथा समय लगा था 6 वर्ष 4 माह 9 दिन। और इसका जो उद्घाटन है वो वाइसराय लॉर्ड इरविन ने 1927 में किया था। अगला सवाल, टेबल ऑफ द हाउस क्या है? संसद में रखी एक विशाल मेज जिस पर आवश्यक दस्तावेज रखे जाते हैं। संसद में रखी एक विशाल मेज जिस पर बजट पारित किया जाता है। दोनों ही सही है, दोनों ही नहीं।
तो क्या उत्तर होगा? ए। टेबल ऑफ द हाउस क्या है? संसद में रखी एक विशाल मेज जिस पर आवश्यक दस्तावेज है जो रखे जाते हैं। अगला सवाल, संसद भवन में सत्ताधारी पक्ष लोकसभा के किस तरफ बैठता है? बाईं तरफ, दाईं, सामने या पीछे? तो उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा ब, दाईं तरफ। तो सत्ताधारी पक्ष जो है वो बैठता है दाईं तरफ। सत्ताधारी पक्ष कहाँ बैठता है? दाईं तरफ बैठता है, जबकि जो विपक्ष है वो बाईं ओर बैठता है। आगे हम व्याख्या देख लेते हैं। दिल्ली से तीन <coughs> माफ कीजिएगा, दिल्ली से तीन तथा राजस्थान से दस सदस्य संसद भवन में बैकडोर से प्रवेश करते हैं। भारतीय संसद भवन को देश का हृदय भी कहा जाता है और 2002 को संसद की स्वर्ण जयंती हीरक जयंती के रूप में मनाई गई थी। तो साथियों ये थी आज की सीरीज, इसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण सवाल थे। वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक आपने तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको इंग्लिश का कंप्लीट कोर्स मिलेगा, छः घंटे का ग्रामर का वीडियो है, साथ ही साथ कंप्लीट टीचिंग मेथड, फोनेटिक वगैरह, फोनेटिक सिंबल्स वगैरह, ये लिटरेरी टर्म्स वगैरह सारी कुछ चीज़ें बताई गई है। हिंदी शिक्षण विधियाँ बताई गई है और ये टॉपिक वाइज सामाजिक की टेस्ट सीरीज चल ही रही है। जो नए टॉपिक जोड़े गए उनको भी करवाया जा रहा है आपको। मनोविज्ञान की अस्सी से ऊपर टेस्ट वीडियो डाले हुए हैं और साथ ही साथ एक तारीख से कुछ मनोविज्ञान को लेकर स्पेशल सीरीज आने वाली है। पाँच या दस वीडियो होंगे जिसमें कंप्लीट मनोविज्ञान हो जाएगी आपके और बेहतरीन प्रश्नों का संकलन होगा। तो जुड़े रहें और साथियों को जोड़ते रहें। फिर मिलते हैं।